हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम करेंगे क्लास ट्वेल्थ का चैप्टर नंबर थ्री, जिसमें टॉपिक है कि बंधुत्व जाति और वर्ग आरंभिक समाज, जो 600 ईस्वी पूर्व से लेके 600 ईस्वी तक का, यानी कि 1200 साल का जो है इसमें विवरण पढ़ेंगे। उसका पार्ट टू लेके आए हैं। पहले के पार्ट्स के लिए आप जो है डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक सर्च कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे देखेंगे कि जो नए नगर जो हैं उनका उद्भव कैसे हुआ। तो उस समय जो है कई सारे नए जो है सिटीज़ बस गई थी, नए नगर बन गए थे, जिसमें बाहर से काफ़ी लोग आए और उन लोगों ने आके पास दूर से आके उन्होंने या गाँवों से आके या दूसरी जगहों से आके बस गए थे। तो वो वहाँ पर ख़रीद फरोख्त वगैरह करते थे और उसके लिए जो है नगरीय परिवेश में वो अपने विचारों का आदान प्रदान होता था। तो इन नगरों के उद्भव की वजह से जो है, क्योंकि लोग जो हैं आपस में मिलने जुलने लगे, उनका आपस में आना जाना हो गया और एक जगह उन्होंने रहना शुरू किया कई परिवेशों में, तो नए विचारों का आदान प्रदान वहाँ पे शुरू हुआ और उस नए विचारों की वजह से जो है पुराने विश्वास जो थे, जो आरंभिक विश्वास थे, जो पहले की सोच थी, थॉट्स थी, वो और जो व्यवहार थे, उन पे क्वेश्चन मार्क लगने लग गए, प्रश्न चिन्ह लगने लग गए कि ऐसा क्यों होता है। और उन पे ऊपर जो है हमारे जो उस समय का समाज था उसमें कुछ आपत्तियाँ जाहिर होने लग गई। अब इन सब चीज़ों को दूर करने के लिए, उन पे नियंत्रण करने के लिए जो उस समय का ब्राह्मण समाज था उसने कुछ ऐसे नियम बनाए, आचार संहिताएं बनाई। और ये जो है आचार संहिताएं इस प्रकार की थी कि उनमें जो है समाज के लिए कुछ नियम बनाए गए और उनसे अपेक्षा की जाती थी कि वे इन आचार संहिताओं का पालन करें। और विशेषकर ब्राह्मणों से तो ये पूरी उम्मीद की जाती थी क्योंकि उन्होंने ही ये आचार संहिताएँ बनाई थी और ब्राह्मण जो है समाज के सर्वोच्च पद पर थे, तो उनको ये विशेष रूप से पालन करना ज़रूरी था। और बाकी समाज के जो वर्ग थे उनसे भी अपेक्षा की जाती थी कि वो भी इसका अनुसरण करें। तो उसके लिए जो है समय समय पर जो है नई नई बातें जो हैं आई। जैसे लगभग 500 ईसा पूर्व में मानदंडों का संकलन जो है धर्म सूत्रों में और धर्मशास्त्रों में जो संस्कृत के ग्रंथ थे उनमें किया जाता रहा। तो ये जो है उनमें नई नई बातें जो हैं समाज में जो बदलाव के साथ आ रही थी समाज में कुछ चेंजेस के लिए। तो मनुस्मृति जो है वो जो 200 ईस्वी पूर्व से 200 ईस्वी के बीच में जो लगभग 400 वर्ष के बीच का समय है, तो इन 400 वर्षों के काल में मनुस्मृति ने कुछ नए जो नियम बनाए समाज में, उन नए नियमों के अनुसार समाज को ये किया गया कि वो उनके हिसाब से अब रहना शुरू करें और उनके लिए कुछ ऐसे आदर्श नियम बनाने उन्होंने उस समय की सोच के हिसाब से शुरू किए ताकि जो है उसको वर्ग व्यवस्था को बनाए रखा जाए और उसको बचाया जाए। तो इन ग्रंथों के लेखक क्योंकि ब्राह्मण थे तो उनका दृष्टिकोण जो था सार्वभौमिक था। वो ये सोचते थे कि हमारे जो है हम जो कह रहे हैं उसे सारा समाज जो है मा, मानना चाहिए उसको और उसके नियमों का पालन भी उनको करना चाहिए। यानी कि वो ये चाहते थे कि उनके नियम बनाए हुए यूनिवर्सल हों और सभी उनको माने। तो लेकिन वास्तव में जो है समाज जो है इतना जटिल होता है कि उसमें हर बात को मनवाना संभव नहीं होता। तो उपमहाद्वीप में ये जो है इतने विशाल क्षेत्र था, इतनी फैली हुई विभिन्नताएँ थी और संचार के साधनों की भी उस समय कमी थी। इस वजह से ब्राह्मणों का जो सार्वभौमिक प्रभाव था वो बिल्कुल भी नहीं हो पाया और समाज ने उनके सभी मान्यताओं को जो उन्होंने स्थापित करने की कोशिश की उस पर प्रश्न चिन्ह लगते रहे और उन्होंने जो है इन दो वजहों से क्षेत्रीय विभिन्नता और संचार साधनों की बाधाओं की वजह से जो है उनमें जो है ये नियम नहीं हो सके। तो कुछ पहले वाले भाग में हम ये पढ़ चुके हैं इस पाठ के कि उस समय जो है धर्मसूत्र और धर्मशास्त्र में आठ प्रकार के विवाहों का जो है वर्णन है। तो उनमें जो है पहला जो है ब्रह्म विवाह, देव विवाह, तीसरा आर्ष विवाह, चौथा प्राजापत्य विवाह, पांचवा आसुरी विवाह, गंधर्व विवाह, राक्षस विवाह और पैशाचिक विवाह। इस प्रकार के आठ जो हैं प्रकार के विवाहों का वर्णन है, जिनका विस्तृत वर्णन हम पहले कर चुके हैं part 1 के अंदर, तो आप उसको देख सकते हैं। तो यहाँ हम इसके ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। तो इसमें पहले जो चार विवाह थे ये जो हैं उत्तम विवाह माने जाते थे और इनमें सबसे उत्तम जो विवाह है वो ब्रह्म विवाह माना जाता था और बाकी के जो पाँच से लेके आठवें तक के विवाह थे इन्हें निंदित माना गया, क्योंकि समाज में ये विवाह जो है मानने के लिए जो है ब्राह्मण समाज जो है उस समय का जो आर्य समाज है वो इसको मानने के लिए तैयार नहीं था। तो ये जो है विवाह पद्धतियाँ क्योंकि समाज में प्रचलित थी और उस समय के अनार्य लोग या द्रविड़ लोग जो कह सकते हैं, जो यानी कि जो आर्य नहीं थे उन लोगों के अंदर ये प्रचलित थी। तो गोत्र प्रणाली जो है वो क्या होती है, तो इसमें लगभग एक हज़ार ईस्वी पूर्व के बाद जो है ब्राह्मणीय पद्धति प्रचलन में ये आई और उसमें जो है ऋषियों के जो ऋषि थे उनके अंदर जो है आज से मतलब तीन हज़ार साल पहले, एक हज़ार ईस्वी पूर्व का मतलब एक आज से लग तीन हज़ार साल पहले के करीब जो है ये पद्धति प्रचलन में आई। वर्ग व्यवस्था के बाद में, वर्ण से बाद में ये जाति व्यवस्था के रूप में, गोत्र व्यवस्था के रूप में आई। तो ये लोग जो हैं खास तौर से ब्राह्मणों के अंदर जो है गोत्रों में वर्गीकृत किया गया और इनके नाम जो हैं ऋषियों के नाम पे रखे गए, जैसे कौंडिल्य, मधुबन, कटाक्ष, छांदवेन और ये जागवन, मगधन्य, शांडिल्य, आशियन, देवव्रत, कौशिक, हटवल्य, भरत ऋषि और सारवल्य, हरिगौन, भिंडाल्य और मूर्धनी आदि ऋषियों के नाम पर जो हैं इन इन गोत्रों को नाम दिया गया। ये वैदिक ऋषियों के नाम थे और इन्हीं से जो है इन्होंने जो है नाम रखे और इन गोत्र के में जो है जितने भी सदस्य होते थे वो इन ऋषियों के वंशज माने जाते थे, यानी कि ये ऋषि उनके फोर फादर्स थे। तो उन्हीं से जो है उस वंश परंपरा को शुरू हुआ माना जाता है। तो इनके वेद गोत्र भी थे, जैसे कौंडिल्य जो है गौतम से, मधुबन कश्यप आदि गुरु से थे, और इनके अपने वेद भी थे, जैसे कौंडिल्य का या, या यजुर्वेद, मधुबन का सामवेद, कटाक्ष का या यजुर्वेद, इस तरह से सभी के अपने वेद थे, शाखाएं थी। और इसके अलावा जो हैं उनकी कुल देवी देवता भी अपने अलग अलग प्रकार के थे। तो उन्हीं के वजह से जो है इनको अलग अलग इनमें बांटा गया गोत्रों में। हर गोत्र के जो है इनके लिए कुछ महत्वपूर्ण नियम थे। उन दो नियमों जो सबसे महत्वपूर्ण थे उनका वर्णन यहाँ किया जा रहा है कि विवाह के बाद जो है स्त्रियों को पिता के गोत्र के बजाय पति के गोत्र माना जाएगा, यानी कि स्त्री का गोत्र जो पहले पिता का गोत्र होता था विवाह से पूर्व, वो बदल के अब वो त्याग दिया जाता था और पति का गोत्र स्त्री द्वारा अपना लिया जाता था। और ये जो है इसका मतलब दूसरे गोत्र में विवाह होता था, विवाह संबंध अपने गोत्र में नहीं किया जा सकता था, क्योंकि एक गोत्र के व्यक्ति सभी जो है भाई बहन माने जाते थे, क्योंकि उनका एक ही पूर्वज था, इसीलिए एक गोत्र में विवाह संबंधों को अच्छा नहीं माना जाता था, यानी कि बाह्य विवाह का प्रचलन अधिक अच्छा माना जाता था। और इन जो है स्त्री के गोत्र क्या होता है, तो स्त्री के गोत्र में कई बार स्त्री और पुरुष के नाम के हिसाब से भी गोत्र जो होते थे और उनका नाम जो है गोत्रों में आता है। सातवाहन राजाओं में जो सातवाहन शासक थे उनके नाम, उनके जो गोत्र थे उनमें जो है स्त्रियों के या पुरुषों के जो है नाम जो हैं वो साथ में आते हैं। तो ये सातवाहन राज जो हैं इस तरह जो है यहाँ पे आंध्र कर्नाटक आदि का ये जो महाराष्ट्र का क्षेत्र है इसमें जो है वो ये 120 से लेके 300 जो है ईसा पूर्व के लगभग वो उन्होंने शासन किया है ईस्वी तक। तो इन इसकी स्थापना जो है सिमुक्का ने की थी और जो है सातवाहन साम्राज्य की। और इसका सबसे महान जो शासक हुआ है वो ग्रेटेस्ट रूलर जो हुआ है वो गौतमी पुत्र सातकर्णी हुआ था। तो गौतमी पुत्र का मतलब है इसमें गौतम जो ऋषि है उनके से अपने आप को जोड़ा गया। तो गौतमी जो है उसकी माता का नाम गौतमी पुत्र, पुत्र का मतलब पुत्र, तो गौतमी पुत्र के नाम यानी कि स्त्री का नाम साथ में लगाया गया अपनी माता का नाम। इसी तरह से विशिष्ट पुत्रा जो है इसके बाद में आने वाला राजा, तो विशिष्ट का नाम साथ में, तो विशिष्ट पुत्रा। तो इस तरह से स्त्री और पुरुष दोनों के नाम जो हैं अपने गोत्रों में ये शामिल नामों के साथ जोड़ा करते थे। तो पुत्र का मतलब पुत्र जो है था। इसी तरह से ये जो है यज्ञश्री सातकर्णी जो है ये सभी जो हैं ऋषियों के नाम को अपने नाम के साथ जोड़ते थे और उनके जो है संतान कहलाने में गौरव अनुभव करते थे। तो इन राजाओं में जो है पश्चिमी भारत और दक्षिण के कुछ भागों में शासन किया और ये लगभग दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व से लेके दूसरी शताब्दी ईस्वी तक जो है इनका शासन रहा था। तो ये जो है लगभग 400 वर्ष के करीब जो है इन्होंने शासन किया। तो सातवाहनों के जो है प्राप्त अभिलेख जो हैं उनके आधार पर इनके पारिवारिक और वैवाहिक रिश्तों का एक खाका, एक जो है उस पर खाका खींचा जा सकता है, उसका एक डिटेल तैयार की जा सकती है। तो इनकी रानियाँ जो थीं सातवाहन राजाओं की, उनके ये कैसी दशा थी? तो सातवाहन राजाओं में जो है बहुपत्नी प्रथा प्रचलित थी, यानी कि एक राजा के एक से अधिक पत्नियाँ होती थी और ये पत्नियाँ जो होती थी वो उनका नामों का उल्लेख भी ग्रंथों में हुआ है, जाकि साधारणतः ऐसा नहीं होता था कि स्त्रियों के नाम जो हैं उनमें शामिल किए जाएं, लेकिन सातवाहन लोगों ने किए और उनके नाम में गौतम और विशिष्ट गोत्र जो है उनको उद्घृत किया गया, जो उनके पिता के गोत्र थे। तो ये रानियाँ जो थी अपने पिता का गोत्र, इसका मतलब अपने साथ लगाकर रखती थी। तो इनसे ये पता लगता है कि पति कुल का गोत्र को ग्रहण करने के अपेक्षा सातवाहन जो रानियाँ थी वो पिता के गोत्र को अपना साथ में शादी के बाद भी इस्तेमाल करती थी। तो पति का कुल गोत्र के बजाय पिता का गोत्र जो है उनके जो है ज़्यादा पसंद रहा था, उसी को वो अपना साथ रखती थी। और यह भी पता चला है कुछ रानियाँ के एक ही गोत्र थे, यानी कि काफ़ी सारी रानियाँ थी एक ही गोत्र की थी। तो इससे भी ये पता लगता है कि उनमें अंतः विवाह पर जो है पद्धति थी, यानी कि अपने गोत्र में ही शादी कर सकते थे, बाहर के गोत्र में बाह्य विवाह पद्धति के नियमों के विरुद्ध थी ये बात, क्योंकि वैदिक जो वो नियम थे वो बाह्य विवाह को श्रेष्ठ मानते, अंतः विवाह पद्धति यानी कि उसी सेम गोत्र में शादी को अच्छा नहीं माना जाता था, यानी कि ये तो बंधुओं में शादी हो गई इस तरह का माना जाता था। लेकिन फिर भी ये प्रथा जो है सातवाहनों में प्रचलित थी। अंतः विवाह क्या होता है इसके बारे में भी हम part 1 में काफ़ी डिटेल में पढ़ चुके हैं। और इस ये जो है दक्षिण भारत के कई समुदायों में आज भी विद्यमान है और वहाँ पर जो है अपने ही परिवार के पारिवारिक रिश्तेदार जैसे बांधव जो हैं, ममेरे, चचेरे, फुफेरे भाई बहन जो होते हैं, उनके साथ जोड़े गए विवाह संबंधों को जो ज़्यादा अच्छा माना जाता है। और इससे ये माना जाता है कि एक सुसंगठित समुदाय जो है मिलता है, क्योंकि वे सब एक दूसरे को जान पहचान के होते हैं और एक दूसरे को अच्छे से जानते समझते हैं। तो ये दक्षिण भारत में आज भी प्रचलित जो है रिवाज माना है। और उस संभवतः उपमहाद्वीप के और भागों में भी अन्य विविधताएं भी मौजूद थीं, लेकिन उनमें विशिष्ट जो है वर्गों में ये चीज़ें आज भी विद्यमान हैं। हमारे ये जो हैं सातवाहन का राज दरबार दिखा रखा है, तो उनमें जो है सातवाहन वाहन राजा जो थे वो माता का नाम जो है अपने साथ प्रयोग में लाते थे। इससे पता लगता है कि माताएं जो थीं वो बहुत महत्वपूर्ण थी, या जो एक जो है अलग बात है पहले के राजाओं के मुकाबले, क्योंकि स्त्रियों का नाम का इतिहास में बहुत ही कम आया है, लेकिन माताओं को गर्व जो दिया वो जो है सातवाहन राजाओं ने दिया। तो ये लेकिन माताओं का इतना महत्व होते हुए भी सिंहासन जो है वो पितृवंशिक था, यानी कि पिता से पुत्र को मिलता था, यानी कि जो है आप परिवार जो है मातृ सत्तात्मक होगा, लेकिन सिंहासन जो है वो पिता से पुत्र को जाता था, सिंहासन जो था वो पितृवंशिक था। तो अब जो है सामाजिक विषमताएँ भी थी और वर्ण व्यवस्था में जो है वर्ण व्यवस्था जैसे कि आप जानते हैं कि हिंदू धर्म के अंदर जो जो है चार वर्णों की व्यवस्था वैदिक धर्म में की गई थी, जिसमें पहला ब्राह्मण, दूसरे क्षत्रिय, तीसरे वैश्य और चौथे जो हैं शूद्र वर्ग में बांटा गया था। और इन वर्गों में ब्राह्मण जो थे वो सर्वोच्च अवस्था में थे, पहला दर्जा उनको था और उन्होंने इसको मान्यता देने के लिए इस वर्ण व्यवस्था को देवीय व्यवस्था बताया था कि यह देवताओं द्वारा तैयार व्यवस्था है और इनका जन्म जो है अपना देवताओं से जोड़ा गया और शूद्रों और अस्पृश्यों को उन्होंने सबसे निचले स्तर पर रखा। ये शूद्रों जो चौथी कैटेगरी थी उनको जो है सबसे नीचा दिया गया। और यह व्यवस्था जो है पहले जो कर्म के आधार पे थी, अब जन्म के अनुसार निर्धारित की जाने लगी। और इनके जो है ब्राह्मण जो थे इसमें जो वो थे पहले दर्जे पे थे। पहले जो जैसा कि बताया कि ये व्यवस्था कर्म पर आधारित थी, यानी कि जो जिस प्रकार का कार्य करते थे उसी में जो है वो जाने जाते थे वैदिक काल में। लेकिन इस काल तक आते आते ये जन्म आधारित हो गई और जिस जो जिस घर में जन्म लेगा वो उसी तरह का माना जाएगा। तो सबसे ऊपर जो थे ब्राह्मण थे, इस पिरामिड के जो है टॉप पे ब्राह्मण थे, जो कि पुरोहित का काम यानी कि पुजारी का काम किया करते थे। और दूसरे स्थान पे जो है क्षत्रिय थे, क्षत्रियों में राजा और शासन करने वाले और योद्धा लोग आते थे। तीसरे स्थान पे वैश्य लोग थे जो कि व्यापारी होते थे या शिल्पकार थे। इसके अलावा जो सिकल्ड स्किल्ड वर्कर जो हैं, यानी कि जो कुशल किसी कार्य कुशल व्यक्ति हैं वो इसमें शामिल होते थे। शूद्र जो हैं उसमें जो है अनस्किल्ड वर्कर और जो है दास वर्ग के लोग होते थे। इसके अलावा दलित वर्ग, अनटचेबल का एक और क्लास थी जिस जो ऐसे जो कि सफाई करने वाले या जा मरे हुए जानवरों और आ, को साफ़ करने वाले या आदमियों और जानवरों का मल साफ़ करने वाले लोगों को इसमें अनटचेबल में माना जाता था, यानी कि उनको छूना भी पाप समझा जाता था। तो इनके लिए अपनी अपनी जीविकाएँ निर्धारित थी। धर्मसूत्र और धर्मशास्त्र को में जो है चारों वर्णों के लिए आदर्श जीविका के लिए कुछ नियम बना रखे थे कि उन्हें अपनी जीविका किस प्रकार चलानी चाहिए और उनके कार्य क्या होने चाहिए। तो ब्राह्मणों का कार्य क्या था? पहला था अध्ययन, और यानी कि वो पढ़ाने पढ़ने पढ़ाने का काम करते थे, वेदों की शिक्षा देते थे, यज्ञ करना और करवाना इनका मुख्य कार्य होता था। तो वेद ब्राह्मणों के जो हैं ये कार्य बताए गए कि पहला कि वो अध्ययन करें, वेदों की शिक्षा दें और तीसरा था कि यज्ञ करें और करवाएँ भी। इसके अलावा उनका काम एक और था, चौथा, दान देना और दान लेना, यानी कि अपने से नीचे के या गरीब व्यक्तियों को दान देना और लेना जो है वो प्रमुख था। तो ये ब्राह्मणों के था। इसके बाद दूसरा वर्ग जो क्षत्रियों का था, उनका काम था, पहला काम था युद्ध करना, दूसरा लोगों को सुरक्षा प्रदान करना, तीसरा न्याय करना और चौथा था वेद पढ़ना, पांचवा यज्ञ करना और छठा दान दक्षिणा देना। तो यहाँ पर जो है क्षत्रियों का काम देना था, दान देना था, जबकि पुरोहित वर्ग का, ब्राह्मण वर्ग का काम देना और लेना दोनों था, जिनमें लेना प्रमुख था। तो ये किसको देते थे दान? ये नहीं है कि नीचे के वर्ग को देते थे, इनसे ये क्षत्रियों का काम लेना नहीं था, देना था। और लेने का काम किसका था? ब्राह्मणों का काम था। तो ये जो है क्षत्रिय जो दान जो है वो ब्राह्मण वर्ग को दिया करते थे। इसके बाद जो है तीसरा वर्ग जो है वो वैश्य है, और वैश्य वर्ग का काम जो है व्यापार, कृषि पाल, कृषि गोपालन और वेद पढ़ना, यज्ञ करवाना और दान दक्षिणा देना होता था। व्यापार जो है, व्यापारी वर्ग इसमें मुख्य रूप से है। इसी तरह से खेती करने वाले या जो है पशुपालक जो हैं, गौपालक जो हैं, वो भी इसमें आते थे। इनका काम भी वेद पढ़ना, यज्ञ कराना और दान दक्षिणा देना था, यानी कि ये भी ब्राह्मण वर्ग को दान दक्षिणा दिया करते थे। और शूद्रों की जीविका का एकमात्र जो तरीका था वो ये था कि इन तीनों वर्गों का, यानी कि ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य, तीनों की सेवा कार्य करना, इनके लिए काम करना, और इन इसके अलावा वो और कोई काम नहीं कर सकते थे सिवाय सेवा के कार्यों के। तो उचित जीविका के लिए उन्होंने कुछ नीतियाँ बनाई और उन्होंने दो तीन नीतियाँ जो हैं इनके बनाई। वो ये क्या था कि पहला सबसे उन्होंने स्थापित किया कि ये वर्ण व्यवस्था जो है देवीय व्यवस्था है, ताकि उसको कोई चैलेंज ना कर सके, उसको कोई चुनौती ना दे सके। इसके लिए उन्होंने बताया कि ब्राह्मण या पुरोहित वर्ग या अध्यापक वर्ग का जन्म जो है ब्रह्मा के मुख से हुआ है, जो ब्रह्मा जो सृष्टि के निर्माता हैं, और का जो क्षत्रिय वर्ग है, योद्धा वर्ग है, वो ब्रह्मा की भुजाओं से, और वैश्य वर्ग जो है इनके जो है उदर से पैदा हुए हैं, तभी वह उदर पूर्ति के लिए कार्य करते हैं, जैसे व्यापार और कृषि उत्पादन करते हैं। और शूद्रों और दलित वर्ग का जो है इनके चरणों से हुआ है, यानी कि उनको सबसे नीचे रखा गया, क्योंकि चरणों का काम होता है शरीर को गति प्रदान करना, उनको एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाना और शरीर की सेवा करना। तो इसीलिए जो है ये माना गया। वे जो है दूसरा नियम था कि वे शासकों को यह उपदेश देते थे कि इस व्यवस्था के नियमों को अपने राज्यों में अनुसरण करें और लोगों से इसका पालन कराएँ, क्योंकि ये देवीय व्यवस्था है और इस देवीय व्यवस्था का पालन करवाना राजाओं के लिए, शासकों के लिए ये उन्होंने उपदेश दिया करते थे कि इन नियमों का वो है अनुसरण खुद भी करें और अपने राज्य में भी करवाएँ। और तीसरा जो था वो ये दिला, लोगों को ये विश्वास दिलवाने का प्रयत्न करते थे कि उनकी प्रतिष्ठा जन्म पर आधारित है, यानी कि उन्हें सामाजिक रूप से जो मान सम्मान मिलेगा वो जो है उनके जन्म के हिसाब से मिलेगा कि उन्होंने किस कुल में जन्म लिया है।
किंतु ऐसा करना आसान बात नहीं थी, क्योंकि समाज जो है आप कितने भी नियम बना ले उसे इतनी आसानी से स्वीकार नहीं करता है। तो इन मानदंडों का जो है कई बार जो है इनको समझाने के लिए महाभारत में वर्णित कुछ कहानियों पर बल दिया जाता है। जैसे एकलव्य है, वो उसको जो है वो अर्जुन का मुकाबला नहीं कर सकता, अर्जुन की बराबरी नहीं कर सकता, क्योंकि अर्जुन जो है वो एक राजकुमार है और ये जो है एक भील है और निषाद व्यक्ति है जो जंगल में रहने वाला है, तो इन दोनों में असमानता है। तो इसी तरह जो है राजा के लिए ये नियम बनाया गया कि शास्त्रों में कहा गया कि राजा केवल जो है वो क्षत्रिय होना चाहिए, क्षत्रिय ही राजा हो सकते हैं, क्षत्रिय वर्ग से ही। और उसके जो है राज, लेकिन फिर भी कुछ ऐसे राजवंश थे जो अन्य जो है वर्णों से जो है उत्पन्न हुए थे, अन्य वर्णों से आए थे। सबसे पहले जैसे मौर्य वंश है, मौर्य वंश ने एक विशाल साम्राज्य चंद्रगुप्त के मौर्य के शासनकाल में किया। ये चंद्रगुप्त मौर्य है, इसने एक महान मगध में महान साम्राज्य बनाया और इसको जो है बौद्ध ग्रंथों में ये बताया गया कि ये क्षत्रिय थे और नंदों के जो है इसको बताया गया था चंद्रगुप्त को कि ये नंद की दासी का पुत्र था और ये क्षत्रिय कुल से था। लेकिन जो है ब्राह्मणी शास्त्रों में जो है इसको जो है निम्न कुल का माना जाता है और इसे पशु चराने वाला गडरिया उससे वर्ग से भी लिया जाता है। लेकिन बौद्ध ग्रंथों में हो सकता है इसलिए भी इन्हें क्षत्रिय कहा जाता हो, क्योंकि जो है चंद्रगुप्त के बाद अशोक के समय में जो है इनको जो है बौद्धों बौद्धों को काफ़ी, बौद्ध धर्म को काफ़ी संरक्षण इन्होंने दिया था मौर्यों ने। और इसके बाद जो जो आए मौर्यों के बाद जो शुंग और कण्व वंश आए, ये जो ब्राह्मण शासक थे, ये शुंग वंश और कण्व वंश के संस्थापक हैं और इन, इनके काल में जो है ब्राह्मण, ये ब्राह्मण थे। तो इस तरह से आप देख रहे हैं कि निम्न कुल से भी मौर्य आए और ब्राह्मणों के तरह के भी राज का यहाँ पे स्थापित हुए। और इस राजनीतिक, उस समय ये मान्यता धीरे धीरे हो गई कि राजनीतिक सत्ता का उपभोग वो कर, व्यक्ति कर सकता है, जो है वो क्षत्रिय ना हो, लेकिन उसके अंदर जो है सामर्थ्य होना चाहिए और संसाधन उसके लिए वो जुटा सके। वो हर व्यक्ति जो है इस तरह से समर्थन और संसाधन जुटा सकता है, चाहे वो क्षत्रिय ना हो तब भी सत्ता का भोग कर सकता है। तो राजत्व क्षत्रिय कुल में जन्म लेने पर शायद ही निर्भर करता था। धीरे तो इस तरह से ये अक्षत्रिय राजाओं ने इस मानदंड को खंडित कर दिया कि राजा केवल क्षत्रिय होना चाहिए। और अक्षत्रिय राजाओं के बारे में एक सोच क्या थी उस समय के समाज की या ब्राह्मण समाज की, कि वो जैसे विदेशी शासक कुछ उस टाइम शक जैसे थे, वो मध्य एशिया से आए थे, तो इनको जो है ब्राह्मण वर्ग जो है उस समय मलेच्छ, बर्बर या अन्य देशीय कहते थे, यानी कि विदेशी कहकर बुलाते थे। मलेच्छ, बर्बर और अन्य देशी जैसे तीन जो हैं उनके लिए शब्द इस्तेमाल किए जाते थे, क्योंकि शक जो है वो मध्य एशिया से भारत में आए थे। और इत, लेकिन जो है संस्कृत में जो है आरंभिक आलेखों में ये पता लगता है कि राजा रुद्र दमन जो थे, जो एक शक शासक थे, और दूसरी शताब्दी में रुद्र दमन ने सुदर्शन सरोवर, जो कि जिसका सुदर्शन झील जिसका बार बार हमारे ग्रंथों में बड़ी इज्जत के साथ नाम लिया जाता है, उसका जीर्णोद्धार कराया था, यानी कि उसकी मेंटेनेंस रिपेयरिंग कराई थी। ये रुद्र दमन का एक कॉइन है, सिक्का है। तो इस रुद्र दमन ने सुदर्शन सरोवर जो है, उस ये सुदर्शन सरोवर का चित्र यहाँ दिखा रहे हैं, इसका जो है जीर्णोद्धार कराया था, जिसका हमारे ग्रंथों में काफ़ी सम्मान था। तो इसका मतलब ये है कि शक जो विदेशी शासक भी थे, जिन्हें हम मलेच्छ कहते थे, बर्बर कहते थे, वो भी जो है हमारी धार्मिक प्रजा की धार्मिक भावनाओं का ख्याल रखते थे और उन्होंने उसके लिए जो है हमारी जो सांस्कृतिक परिपाटी थी उससे उनको वो जानते थे और उसके लिए उन्होंने प्रजा की में अपनी एक अच्छी छवि बनाने के लिए ऐसे कार्य किए ताकि उन्हें भी यहाँ की सांस्कृतिक उसमें धरोहर में शामिल किया जा सके। अब विदेशी राजवंशों से विवाह संबंधों के बारे में हम जिक्र करते हैं। तो सातवाहन कुल के सबसे जो प्रसिद्ध शासक थे गौतमी पुत्र श्री सातकर्णी जो थे, उन्होंने ये अपने आप को एक अनूठा ब्राह्मण बताते थे जो ये, और साथ ही इसने कहा था कि मैं जो हूँ क्षत्रियों के दर्प का, दर्प मैंने अभिमान का हनन करने वाला, यानी कि मैं क्षत्रिय जो थे उनके घमंड को तोड़ने वाला हूँ। और उसने जो है ये बताया, ये स्थापित किया कि ब्राह्मणों की सर्वोच्चता को स्थापित करूँगा और ब्राह्मण जो हैं वो धर्म को सबसे टॉप पर रखना है, जैसा कि वर्ण व्यवस्था में था। तो उसका यह दावा था कि चार वर्णों के बीच जो विवाह संबंध होने होते थे उन पे उसने रोक लगा दी, क्योंकि वो स्वयं एक ब्राह्मण था और ब्राह्मणीय नियमों को वो सख्ती से लागू करता था। लेकिन इसके बावजूद भी रुद्र दमन ने जो है, जो है के परिवार के साथ, जो कि जिन्हें मलेच्छ कहा जाता था, उसके साथ जो है उन्होंने वैवाहिक संबंध स्थापित किए, जबकि वह चार वर्णों में विवाह संबंधों का विरोध कर रहा था। तो और लेकिन रुद्र दमन के परिवार के साथ विवाह संबंध स्थापित किए। धन्यवाद आपका बहुमूल्य समय देने के लिए। और वीडियो देखने।